हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कल के दिन से रिलेटेड और एक STOCK मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। वीडियो के शुरुआत में ही मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, कोई मैं आप लोगों को बाय करने के लिए, सेल करने के लिए, होल्ड करने के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मैं आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ कि कल बहुत बढ़िया मौका है इस STOCK को ऑब्जर्व करने का। यस दोस्तों, बिल्कुल भी चूकना नहीं है। इस STOCK के ऊपर आप लोगों को बहुत कुछ कल सीखने को यहाँ पे मिल सकता है। हालांकि मैं बिल्कुल क्लेम नहीं कर रहा हूँ कि हम लोग 100% सही जाएंगे, सिर्फ हम लोगों को क्या करना है, इस STOCK को देखना है बहुत ही करीब से। एंड ऐसा क्या यहाँ पे होने वाला है कल के दिन से रिलेटेड, वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने की एक बोलते हैं ना एक छोटा सा ट्राई यहाँ पे करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, ये कोशिश किस हद तक हम लोगों की सही जाती है वही कल हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो कौन सा STOCK है, उसके बारे में क्या न्यूज़ है, न्यूज़ एग्जैक्टली होने वाली कब है, तो कल ही क्यों देखना चाहिए, जितने भी आपके डाउट्स हैं ना वो सारे क्लियर हो जाएंगे। तो फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर आप चाहो तो Stock Market Classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड लेटेस्ट वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा, कुछ STOCKS वाले वीडियो मैंने कवर किए, बहुत कुछ सीखने को आप लोगों को मिलता है, मैं बार बार डालते रहता हूँ, आप लोगों का रिविजन होते रहता है। सो इन सारे वीडियोज़ के लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ पे हम लोग को कल STOCK Market में मतलब बहुत बड़ा मौका है, यहाँ पे चूकना नहीं है, बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। सो STOCK कौन सा है उसके बारे में पहले बात करेंगे, KNR Construction Limited. सो दोस्तों, इस STOCK के ऊपर नज़र रखनी है। नज़र क्यों रखनी है, उसके पीछे की वजह क्या है, अगेन सारी बातें यहाँ पे हम लोग सीखने की कोशिश करने वाले हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं ये STOCK एग्जैक्टली है क्या। साढ़े तीन सौ, सवा तीन सौ के आसपास आप रफली बोल सकते हो। कंस्ट्रक्शन लिमिटेड मतलब आपको मुझे नहीं लगता कि एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है कि किन सेक्टर में कंपनी काम करती है। अभी छः महीने का चार्ट पैटर्न अच्छा ही रहेगा, सारे STOCK भागते ही चले जा रहे, कोई बात नहीं, चलो एक साल का देख लेते ठीक है, पाँच साल का देख लेते वो भी ठीक है, मैक्सिमम देख लेते तो वो भी ठीक है। ऐसा नहीं है कि खराब ही है पूरा, बट ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं कि STOCK एक दायरे में हम लोग को देखने को मिल रहा है। लगभग अगर मैं बात करूँ इस साल से, अभी ये इस साल मतलब कौन सा साल है, लगभग 2018 से कह सकते हैं दो साल ये कंपनी एक ही बॉक्स में हम लोग को ट्रेड करते हुए देखने को मिल रही है। सो ये तो हो गई सबसे पहली बात। कंपनी के बारे में थोड़ा सा और जानने की कोशिश करेंगे, जैसे कि मार्केट कैप 44 बिलियन का है। सो ये ल-, कोई लार्ज कैप कंपनी नहीं है, आप लोग इसको स्मॉल कैप मिड कैप में देख सकते हो। पी रेशो की बात करें तो 12.99 टाइम्स का पी रेशो है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 0.22% का देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों, इस STOCK के बारे में जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा, कुछ और भी हम लोग बातें जानने की कोशिश करेंगे, पर उसके लिए हम लोग को ये लेटर बहुत ज़्यादा काम का आएगा। मतलब ये लेटर हम लोग यहाँ पे आपके सामने ओपन करना चाहूँगा मैं, एंड बहुत ही ध्यान से ट्राई कर लो कुछ सीखने के लिए। आप देख सकते हो ये जो यहाँ पे बातें हो रही है ये किससे रिलेटेड है दोस्तों, तो इस कंपनी की यहाँ पे बोर्ड मीटिंग होने वाली है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं हाईलाइट करके बचाना, बताना चाहूँगा, board of director of the company, उन्होंने शेड्यूल की है मीटिंग फ्राइडे को। फ्राइडे 18 तारीख है, आप लोग देख सकते हैं एटीन दिसंबर 2020 एंड वो भी साढ़े बारह को यहाँ पे ये मीटिंग है हैदराबाद में। अभी आप बोलोगे सर आप ठीक से पढ़ रहे हो, फ्राइडे बोला है और आप कल के दिन की बात करें तो बिल्कुल मैं सही बोल रहा हूँ। फ्राइडे के ये मीटिंग हम लोग को यहाँ पे होने को देखने को मिल रही है। एंड ये मीटिंग का एजेंडा क्या है कि ये क्यों यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एक मतलब बोलते हैं ना एक साथ यहाँ पे आ रहे हैं। सो आप देख सकते हैं कंसिडरेशन, कंसिडर करने के लिए क्या, declaration of bonus shares and other related issues. So हम लोग कह सकते हैं कि इनके शेयर होल्डर्स के लिए यहाँ पे जैसे मैंने बोला है ना कि इन शेयर होल्डर को लॉटरी भी लग सकती है। सो दोस्तों यहाँ पे शायद से BONUS ये कंपनी दे सकती है एंड ये उनका मेडन BONUS रहेगा, फर्स्ट टाइम BONUS, अभी तक कंपनी ने BONUS नहीं दिया है। सो इससे रिलेटेड चर्चा कल नहीं होने वाली है, फ्राइडे के दिन। तो दोस्तों यही खास बात है कि कल के दिन हम लोग को देखना है कि ये STOCK किस तरीके से रिएक्ट करता है, ये चीज़ हम लोग को यहाँ पे सीखनी है। क्योंकि अगर हम लोग देखा जाए तो ये जो लेटर वाली बात थी, ये देखिए आप लोगों को ये जंप देखने को मिल रही है, ये सडनली जंप हम लोग को क्यों देखने को मिली, क्योंकि इसी न्यूज़ के चलते हम लोग को ऑलरेडी ये STOCK भागते हुए देखने को मिला है कि यहाँ पे BONUS के लिए वो परमिशन देंगे या नहीं, उससे रिलेटेड यहाँ पे चर्चा होने वाली है। अभी BONUS के लिए हाँ होगा या ना होगा ये तो फ्राइडे के दिन पता चलेगा, बट हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि कैसे रहता है कि बाज़ार एक दिन पहले ही हम लोग को अंदाज़ा दे देता है। आप लोग देखते हो कि बाज़ार बिल्कुल ऐसे नॉर्मल चलेगा एंड सडनली ऐसा स्पाइक आ गया तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि शायद से BONUS के चांसेस बढ़ गए। ये हमेशा आखिरी सेशंस जो रहते हैं ना STOCK Market के, उसमें इसमें होते हैं। या फिर अगर हम लोग बात करें बाजार में ये STOCK बिल्कुल नॉर्मल रहेगा एंड कल सडनली गिर भी सकता है, तो समझ लेना कि शायद से BONUS के लिए कोई नेगेटिव न्यूज़ आ सकती है। एक्चुअल डिसीजन होगा फ्राइडे पे एंड फ्राइडे के दिन भी आप लोग इसको ऑब्जर्व कर लेना। क्या ऑब्जर्व होगा कि फ्राइडे के दिन यूजुअली हम लोग को एक कंसल्टेशन फेज में देखने को मिलेगा, कब तक, साढ़े बारह तक। उसके बाद क्योंकि कोई अनसर्टेनिटी है ना कि BONUS मिलेगा नहीं मिलेगा, क्योंकि जैसे अगर BONUS के लिए वो हाँ बोल देते तो STOCK में हम लोग को एक अच्छा खासा जंप, थोड़ा बहुत जंप देखने को मिल सकता है क्योंकि ऑलरेडी जंप हो चुकी है। एंड अगर वो कैंसिल हो जाता है तो डेफिनेटली करेक्शन तो होने ही वाला है। सो दोस्तों ये सारी चीज़ें आप लोगों को ऑब्जर्व करने के लिए दो दिन यहाँ पे मिलने वाली है। सो जो लोग इंटरेस्टेड है ज़रूर इस STOCK को स्टडी कर सकते हैं। अगेन बताना चाहूँगा दोस्तों, ये 100% गारंटी वाली बात नहीं कि ऐसा ही होगा करके, इसके लिए मार्केट भी सपोर्ट करना चाहिए। मतलब अगर मार्केट अभी जिस तरीके से चल रहा है, अमेरिकन बाजार नॉर्मल चलेगा, हमारा मार्केट भी नॉर्मल चलेगा, तो हम लोग को ये सारी चीज़ें होते हुए देखने को मिल सकती है। अगर अमेरिकन बाजार में कुछ गिरावट आ जाती है, हमारा मार्केट का रुख नेगेटिव हो जाता है, प्रॉफिट बुकिंग आती है, तो सारे STOCKS हम लोग को गिरते हुए देखने को भी मिल सकते हैं। सो ये चीज़ें मतलब बोलते हैं ना, ऐसा मौका हम लोग को बार बार नहीं मिलता, ये सीखने के लिए भी हम लोग को एक ज़बरदस्त ये अपॉर्चुनिटी क्रिएट यहाँ पे हो रही है। सो जो लोग यहाँ पे नए हैं उनके लिए ये बातें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे यूथ यहाँ पे इस चैनल से जुड़ चुके हैं एंड उनको ये चीज़ें अच्छी लगती है कि ऐसे कुछ STOCKS मैं उनको बताता हूँ स्टडी करने के लिए। सो ऑटोमेटिकली एक बार आप लोगों के वो दायरे में चीज़ें आ गई कि कैसे आप लोगों ने स्टडी करके यहाँ पे देखना चाहिए, तो ऑटोमेटिकली आप लोगों को फ्यूचर का अंदाज़ा आ जाता है। सो उसी के लिए ये STOCK मैंने आपके सामने यहाँ पे रखा हुआ है। अगर हम लोग STOCK के बारे में अगर और भी जानकारी हासिल कर ले तो यहाँ पे हम लोग डिलीवरीज भी देख सकते हैं। ये भी कर लेना चाहिए कल आप लोगों ने कि यहाँ पे डिलीवरीज कितनी है। अभी तो फिलहाल 39% देखने को मिल रही है, कल कितनी रहेगी वो भी देखना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फैसला कल नहीं है बट मार्केट हमेशा एक दिन हम लोग को आगे भागते हुए देखने को भी मिलता है। सो इसके ऊपर भी आप लोगों की नज़रें ज़रूर होनी चाहिए। अगर मैं यहाँ पे कंपनी इन्फॉर्मेशन की कुछ बातें देख लूँ तो वो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जून में कंपनी 3978 प्रॉफिट था। सितंबर की बात करें तो अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। अ, उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कंपनी क्या डिविडेंड देती है, देती है बट इतना ज़्यादा नहीं, अ, पैसे में डिविडेंड मिलता है, 40 पैसे 50 पैसे में। सो ये चीज़ हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 55% के SHARE प्रमोटर के पास है। एंड अगर गिरवी कितने रखे उसका डिटेल भी हम लोग बाद में देखेंगे, तो कोई भी SHARE गिरवी नहीं है। कंपनी की बैलेंस शीट देख लेते हैं। अभी ये देखिए, ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस से आती है। अभी नाम में ही कंस्ट्रक्शन है तो आप समझ लेना कि कंपनी के पास कर्जा होगा ही। कंस्ट्रक्शन में बोलते हैं ना, खुद के पैसे से मतलब कोई नहीं लगाता, वो हमेशा कर्जा ही लेके ही चलते हैं। सो रिजर्व्स की बात करें 1100, 1300, 1500 करोड़ के रिजर्व्स देखने को मिल रहे हैं। लॉन्ग टर्म की बात करें तो ये देखिए लॉन्ग टर्म बोरोइंग से लगभग 180-200 करोड़ का कर्जा है। एंड शॉर्ट टर्म में भी कंपनी के पास लगभग 33-30 करोड़ के आसपास का कर्जा है। सो कंस्ट्रक्शन में मैक्सिमम टाइम आप लोगों को कर्जा दिखेगा ही। एंड अगर मैं बात करूँ cash and cash equivalent, so 33 कर-, करोड़ का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट देखने को मिल रहा है। जैसे कि हम लोगों ने अभी देख लिया शेयर होल्डिंग पैटर्न, बट इसको थोड़ा सा और डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। जैसे कि foreign investor, so foreign investor बहुत ही कम है, 1.5% है। डीआईएस इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड है, 35% की होल्डिंग है। एंड इसमें सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड है कोई तो म्यूचुअल फंड है। आप देख सकते हैं म्यूचुअल फंड दबाकर यहाँ पे क्वांटिटी खरीद रहे हैं। सो आप लोगों ने भी खरीदना चाहिए, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ, बट आप लोगों को ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता, मतलब सीखने के लिए कि आप लोगों ने क्या करना चाहिए इस STOCK के ऊपर बहुत ही क्लोजली इसके ऊपर नज़र रखनी चाहिए कि इसका रिएक्शन कैसे रहने वाला है। अभी बात करें तो यहाँ पे BONUS होगा नहीं होगा, क्योंकि मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा जो लोग यहाँ पे सोच रहे सर तो फिर क्या हम लोग खरीदे, या आपके ऊपर है, मैं कभी आपको रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, बट इससे पहले भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें हुई थी। जैसे कि मैं बात करूँ मुथूट फाइनेंस, आप सभी लोगों को पता है मुथूट फाइनेंस में गजब की तेज़ी हम लोग को देखने को मिली थी। क्यों मिली थी? क्योंकि सरकार, सरकार नहीं, माफ़ कीजिएगा, वहाँ पे जो उनका बोर्ड है स्प्लिट, स्प्लिट के लिए वहाँ पे चीज़ें लाने वाली थी, एक के बदले 10 SHARE मिलेंगे, बट हकीकत में क्या हुआ, उन्होंने स्प्लिट क्या कर दिया, पोस्टपोन कर दिया, कैंसिल नहीं किया, वो आएगा फ्यूचर में कभी तो, एंड STOCK वो जोरदार गिर गया। सो यही चीज़ है दोस्तों, ये चीज़ आप लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, तो इसीलिए बट बोलते हैं ना एक मार्केट में आपको अंदाज़ा मिल जाता है, मार्केट को बहुत सारी चीज़ें पहले से ही पता होती है, ऐसा डायरेक्टली तो हम लोग नहीं बोल सकते, बट इनडायरेक्टली आप सभी लोगों को पता चल जाता है चार्ट से भी। अगर आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे सडनली आप लोगों को जंप या फिर गिरावट भी देखने को मिल सकती है, तो बहुत ही मतलब बोलते हैं ना टफ चीज़ है ये, इसको ऑब्जर्व करना इतना आसान नहीं है। तो ज़रूर मैं कह सकता हूँ कि आप लोगों ने होमवर्क के लिए कल के लिए ये STOCK ज़रूर यहाँ पे स्टडी करना है। एंड यूजुअली मैक्सिमम जो लास्ट आवर्स जो रहते हैं ना मार्केट का, या फिर सेशन आप लोग बोल सकते हैं, उसके ऊपर आखिरी एक डेढ़ घंटा आप लोगों ने थोड़ा ज़्यादा फोकस रखना है कि STOCK में कोई हलचल होती है भी या नहीं। इससे हम लोगों को कल के दिन का भी थोड़ा सा अंदाज़ा मिल जाएगा। ये जो मैं बातें आप लोगों को सिखाने के लिए बोलता हूँ ना दोस्तों, ये कोई 100% मैंने इससे पहले भी अभी बोल दिया, रिपीट हो रहा है मुझे भी पता है, बट ये कोई भी स्कीम नहीं है कि ऐसा ही होगा, 100% सच नहीं है। एक अंदाज़ा आप लोगों को निकालना होता है। बोलते हैं ना, जितना आप लोग कोशिश करोगे परफेक्शन का उतना आप लोग सही जाओगे। जैसे कि मैं बार बार बोलता हूँ कि आप लोगों ने देखा होगा क्रिकेट में भी जब बॉल आउट खेला जाता है, क्या बॉलर का हर वक्त लगता ही है स्टंप पे बॉल? नहीं लगता है, बट जितना आप लोग प्रैक्टिस करोगे उसका तो आप लोगों की एक्यूरेसी भी सही हो जाती है। तो ये चीज़ें आप लोगों ने ट्राई करनी होती है। तो मार्केट ऐसे बात नहीं होती कि हर वक्त पैसा ही कमाने के लिए मार्केट में काम किया जाए, ये चीज़ों का भी अंदाज़ा आप लोगों को लेना आना चाहिए, इसलिए ये वीडियो बनाया है। सो एक यूनिट टाइप का वीडियो था आप लोगों के लिए कि कल आप लोग चाहो तो इस STOCK के लिए मतलब फोकस यहाँ पे ज़रूर रख सकते हो, बट ये भी हम लोगों ने देखना चाहिए कि मार्केट का जो रुख रहेगा वो बिल्कुल नॉर्मल रहना चाहिए। अगर मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी क्रिएट हो गई तो फिर ये जो हमारा खेल है वो थोड़ा सा बिगड़ ज़रूर सकता है। सो आए आशा करता हूँ दोस्तों कौन से शेयर होल्डर को यहाँ पे लॉटरी भी लग सकती है, चांसेस है कि KNR CONSTRUCTION BONUS मिलता है, बहुत सारे लोगों को BONUS ये चीज़ यूजलेस लगती है, देखा जाए तो शॉर्ट टर्म में बिल्कुल यूजलेस है, इन्वेस्टमेंट क्या है सेम ही तो रहेगा, बट दोस्तों जितनी बार ये मिलते हैं ना आगे फ्यूचर में उसका बहुत ज़्यादा फायदा होता है। सो ये सभी लोगों को पता है जिन्होंने मेरा BONUS का वीडियो देखा है, अगर नहीं देखा है तो BONUS SMKC करके वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, ज़रूर देख लेना। 1 लाख से ज़्यादा लोगों ने वो वीडियो देख लिया है। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रखना चाहूँगा। ज़रूर कल ची-, इन चीज़ों को चेक कर लेना, इनका चार्ट पैटर्न आखिरी मोमेंट पे कैसे रहेगा, डिलीवरी परसेंटेज कितने रही है कल ये भी देखना है, एंड प्लस फ्राइडे के दिन भी 12:30 से पहले ये STOCK कैसे रिएक्ट करता है, कंसोलिडेशन फेज में ही रहेगा, एंड उसके बाद ये कैसे रिएक्ट करता है, क्योंकि तभी वो न्यूज़ सामने आएगी तो सडनली अप्स या फिर डाउन यहाँ पे कोई चीज़ हो सकती है, उसके ऊपर भी आप लोग फोकस रख सकते हो। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों ये एजुकेशनल से रिलेटेड मैंने बात की है, बहुत सारे लोगों को बुरा, बुरा भी लगेगा, उनको लगेगा कोई तो मौका आ रहा है पैसे कमाने के लिए, डालो पैसा और कमाओ। तो दोस्तों ऐसी चीज़ें नहीं होती है, जितना आप लोग इन्वेस्ट करोगे सीखने के लिए उतना उससे भी ज़्यादा आप लोग पैसा यहाँ पे कमा सकते हो। सो ज़रूर ट्राई कर लेना ये सीखने के लिए। सो आए आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।